Welcome to Anoop study zone. आप सभी लोगों का anoop study zone में स्वागत है। हम लोगों ने पिछली क्लास में क्या देखा था, नंबर ऑफ जीरो, मतलब जीरो की संख्या ज्ञात करना। तो वो क्लास आपने नहीं देखी है तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ लिंक में जाकर क्लिक करके देख सकते हैं, या तो फिर आप anoop study zone के चैनल पर जाइए और वहाँ पर प्लेलिस्ट खोल लीजिए। प्लेलिस्ट में आपको सभी सब्जेक्ट UP police constable के मिल जाएंगे। वर्दी बैच में आप लोगों का स्वागत है। वर्दी बैच में हम लोग पढ़ रहे हैं यहाँ पर गणित, और सारे सब्जेक्ट आपके चल रहे हैं, आप टाइमिंग वाइज चल रहे हैं, डेली चलते हैं सोमवार से शनिवार, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं इसको। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, फ्री है क्लास, तो आपको करना पड़ेगा क्या, anoop study zone को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और बेल आइकन भी दबाना पड़ेगा, है ना। तो सबसे पहले हम लोगों का आज का जो टॉपिक होगा वो होगा विभाज्यता। क्या होगा, विभाज्यता। अब देखिए ये जो विभाज्यता है इसका मतलब क्या होता है। विभाज्यता का मतलब होता है कि कोई संख्या दी गई और पूछ दिया जाता है कि बता दीजिए वो संख्या क्या सात से कटेगी, क्या वो संख्या ग्यारह से कटेगी। तो पहले प्रश्नों का लेवल यही रहता था, कोई संख्या दे दिया गया तीन चार दो, तो ये संख्या आपसे पूछा जाता था कि बताइए ये संख्या क्या तीन से विभाजित होगी, तीन से कटेगी। तो यहाँ पर आपको ये देखना पड़ता है कि यदि हमको या तो कंडीशन यही होता है कि हम लोग क्या करें, इसमें तीन से भाग दे, तीन एक का तीन है ना, कट गया, चार आएगा, फिर तीन एक का तीन, एक, फिर दो आएगा, तीन चौका बारह, देखिए क्या हो गया, कट गया। ये शेषफल होता है, शेषफल जीरो आता है, इसका मतलब पूरा का पूरा ये क्या होगा, कट जाएगा। इसको कहते हैं हम लोग क्या, भाजक। ये क्या होता है, भाजक, है ना। ये जो होता है इसको हम लोग कहते हैं भाज्य, और ये जो होता है इसको कहते हैं भागफल, और ये हमारा होता है शेषफल, रिमाइंडर। अब ध्यान से देखिए, जब हमको भाजक निकालना होता है ना, या मान लीजिए भाज्य जब निकालना होता है, तो एक फार्मूला हम लोग लगाते हैं, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेषफल। जैसे ही ये फार्मूला लगाते हैं आपको पता चल जाता है कि भागफल क्या होगा, शेषफल क्या होता है। कभी-कभी प्रश्न इस पे भी पूछता है, अभी हम लोग इस पे प्रश्न पे चर्चा करेंगे, है ना। अब यहाँ पर आपको ये समझने की ज़रूरत है कि हम लोग यहाँ पर पढ़ने वाले क्या हैं। तो क्या जब हमको ऐसी संख्या दी जाएगी तो हम लोग ऐसे भाग देंगे, क्या भाग देंगे, यहाँ पर अंत में देखेंगे तब ये कटेगा, तब भागफल आएगा, तब हम कहेंगे कि हाँ ठीक है ये तीन से कट जाएगा या नहीं कट जाएगा।
तो ऐसे कंडीशन में बहुत सारे नियम बनाए गए हैं कि तीन से कटने के क्या नियम हो सकते हैं, दो से कटने के क्या नियम हो सकते हैं, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, इसी तरह से हम लोग संख्याओं को कटने का नियम देखेंगे कि जैसे ही बड़ी बड़ी संख्या मिलती है, जैसे आपको दे दिया गया तीन चार दो आठ तीन सात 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 दो चार, तो क्या ये चार से कट जाएगी क्या संख्या? आप इसको देखते ही बता सकते हैं कि हाँ ये बिल्कुल चार से कट जाएगी, है ना। क्या ये आठ से कट जाएगी क्या? ये बिल्कुल आठ से नहीं कटेगी। इसके लिए एक अलग फार्मूला होता है, तो हम लोग अभी हम लोग देखेंगे। देखिए ये जब विषम संख्या होती है ना, आठ के लिए रूल क्या होता है, लास्ट के तीन डिजिट लीजिए, लास्ट के तीन अंक लीजिए, यदि ये विषम है तो ये जो चौबीस बचता है ना, इस चौबीस में चार जोड़ दीजिए, कितना आया अट्ठाईस। क्या ये अट्ठाईस आठ से कटेगा? नहीं, तो मतलब ये संख्या भी आठ से नहीं कटेगी। तो ऐसे ऐसे स्पेशल रूल की हम बात करेंगे, क्योंकि किताबों में आपको क्या दिया रहता है कि लास्ट के तीन अंकों को उठाकर भाग दे दीजिए। बहुत सारे आपके टीचर्स यही पढ़ाते हैं, अंत के तीनों अंक को उठाकर भाग दे दीजिए, यदि वो आठ से कटता है तो वो बिल्कुल वो पूरी की पूरी संख्या आठ से कट जाएगी। तो ऐसे ही सभी नियमों को हम लोग देखेंगे। तो पहले जो प्रश्न का लेवल होता था वो आपको कैसे पूछता था, ऐसे प्रश्न देकर पूछता था कि बता दीजिए ये संख्या आठ से कटेगी कि नहीं। पहले आपसे पूछता था कि ये संख्या जो है वो ग्यारह से कटेगी कि नहीं, तो आप इसको डिवाइड करने बैठेंगे और यहाँ पर देखेंगे क्या हो सकता है। अब क्या करता है, ऐसे करेगा, यहाँ पर कोई x और वन लिख देगा और बता दीजिए, और ये भी कहेगा कि ये जो संख्या है वो ग्यारह से पूरी की पूरी विभाजित हो जाएगी। आपको क्या बताना है कि ये जो x लिखा हुआ है ना, कभी-कभी यहाँ पर x लिखता है तो कभी a लिख देता है, कभी स्टार लिख, लिख देता है। तो यहाँ पर आपको ये समझना कि ये जो वैल्यू होगी x की क्या रखा जाए कि ये ग्यारह से कट जाए। तो ग्यारह से कट जाए, ग्यारह से कट जाए, इसका मतलब ग्यारह से कटने का नियम हमको पता रहना चाहिए। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे रूल फॉर टू, किसके लिए, दो के लिए जो नियम होगा वो क्या होगा। दो का नियम सबसे सरल होता है। यदि आप देखें जो इकाई का अंक होता है, जो इकाई का अंक होता है, यदि वो दो हो या दो का गुणज हो, है ना, दो का गुणज हो, कुल मिला के एक समसंख्या हो, दो हो या दो का गुणज हो या एक समसंख्या हो, क्या इकाई अंक, तो वो दो से हमेशा कटेगी। जैसे यदि आप लिखते हैं कि दो सौ इकतीस, तीन सौ बयालीस, आठ सौ उन्यासी, है ना। अब बताइए तीनों संख्या यहाँ पर ये 231 जो है वो दो से कटेगी क्या? आंख बंद करके बता सकते हैं कि यहाँ पर क्या है, अंत में एक है, और यदि ये एक है तो जाहिर सी बात है ये कटेगी नहीं। यहाँ पर अंत में देखिए दो है, तो ये दो है तो दो का बिल्कुल दो से कट जाता है, तो ये भी संख्या की संख्या पूरी कट, कट जाएगी किससे, दो से। ध्यान से सुनते चलिए। देखिए एक चीज़ होता है कि बेसिक, बेसिक आपको पता होना चाहिए, हम इसके साथ बेसिक कंसेप्ट लगाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको सारे नियम पता होना चाहिए। तो धीरे धीरे करके एक एक नियम को समझेंगे, जहाँ पर चीज़ें नहीं समझ में आएंगी वो आप पूछेंगे। यहाँ पर है आठ सौ नवासी, सॉरी उन्यासी, यहाँ पर आठ सौ उन्यासी आपको क्या देखना है, नौ, नौ क्या दो से कटता है क्या, नौ के गुणा में आता है क्या, नौ के पहाड़ा में आता है क्या, नहीं आता है, तो ये भी दो से नहीं कटेगी। तो एक ही संख्या कटी, वो भी तीन सौ बयालीस। तो बिल्कुल आसानी से आप पता कर सकते हैं कि कौन सी संख्या है जो दो से विभाजित। एक चीज़ हमेशा याद रखिए, जैसे मान लीजिए आपको कैसे पहचानना है, दो, दो का मतलब क्या होता है, दो के घात में एक, है ना। चार, इसका मतलब क्या, दो के घात में दो। आठ, इसका मतलब दो के घात में तीन, है ना। जैसे दो का घात में दो गुणे दो, इसका मतलब चार, दो गुणे दो गुणे दो, इसका मतलब आठ। अब ध्यान से समझिए कि यहाँ पर यदि आप मान लीजिए कोई संख्या दे दिया गया दो तीन चार छः आठ दो, ये जो संख्या दी गई है आपसे पूछा गया क्या ये दो से कटेगी क्या, तो बिल्कुल आपको ये करना है, दो से पूछ रहा है तो दो के घात में कितना है, एक ही होता है, तो अंत के सिर्फ एक संख्या को देखिए क्या दो से कट रहा है क्या, तो दो के घात में एक है तो एक, ये दो जो है दो से बिल्कुल कट जाएगा, पूरी की पूरी संख्या दो से कट जाएगी। यही रूल आपको लागू होता है चार में। चार का मतलब दो के स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए दो है, जब हमने दो के लिए एक था तो हमने एक अंक चेक किया था, दो के लिए दो है, तो इसका मतलब हम अब क्या करेंगे, दो अंकों को उठाकर हम चेक करेंगे कि क्या चा, ये चार से विभाजित हो रहा है। यदि हो जाएगा तो पूरी संख्या कट जाएगी, और यदि विभाजित नहीं होती है तो पूरी संख्या नहीं कटती है। यही मैंने आपको कब बताया था, जब मैं इकाई अंक पढ़ा रहा था वहाँ पर मैंने आपको बताया था कि ये रूल अभी हम लोग विभाज्यता के नियम में पढ़ेंगे। आठ के लिए क्या शर्त होता है कि लास्ट के जो तीन संख्या होती हैं यदि वो आठ से कट जाते हैं तो वो पूरी की पूरी संख्या आठ से कट जाएगी, है ना। तो ये है कंसेप्ट थोड़ा सा समझने के लिए कि ऐसे आपसे कहा जाए चार मान लीजिए, इसी तरह से आपको सोलह है ना, तो मतलब लास्ट के चार संख्या को चेक कर लीजिए कि क्या वो कट रहा है, क्योंकि दो के घात में सोलह चार करेंगे तो ये क्या हो जाएगा सोलह। लास्ट के चार संख्या को चेक कर लीजिए कि सोलह से कट रहा है कि नहीं कट रहा है, वो पूरी संख्या कट जाएगी।
तो इस तरह से आपको याद रखना है और याद रखने में ये आपके क्या होंगे, सहायक होंगे, है ना। चलिए अभी हम लोग चर्चा करेंगे चार की भी आठ की भी, है ना। यहाँ पर आपको ये समझना है कि बस दो के लिए यदि इकाई अंक दो है तो आपको तुरंत कुछ करना नहीं है, तो आपको समझ में जाना है कि इकाई अंक दो से कट रही है तो वो पूरी की पूरी संख्या दो से कट जाएगी। चलिए रूल फॉर थ्री, अब हम लोग तीन के लिए देखेंगे। तीन के लिए क्या रूल होता है, इसके हम लोग तीन रूल जानेंगे। वही चीज़ें हैं, तीन रूल देखेंगे। इसका देखिए तीन रूल में हम लोग क्या क्या देखेंगे। हम लोग सबसे पहले देखेंगे, मान लीजिए पहले एग्जाम्पल लिखते हैं पाँच सौ इकतालीस, है ना, और छः सौ इक्यासी। तो क्या किया जाता है पहले ये समझिए। हम लोगों ने स्टार्टिंग से ही पढ़ रखा है कि जब हम तीन से कोई भी संख्या काटते हैं तो क्या करते हैं, उन संख्या सभी संख्याओं को जोड़ दीजिए, जो भी अंक आ रहा है, जो भी संख्या आ रही है वो आपका नौ, सॉरी तीन से कट रहा है कि नहीं कट रहा है। तो पहले तो आपको ये समझना है कि एक आप कंसेप्ट टाइप के ऐसे कर सकते हैं कि आप अंत तक जोड़ते चले जाइए और अंत में जो संख्या आता है वो तीन से कट रहा है कि नहीं। जैसे आपने पाँच चार नौ, है ना, नौ एक दस, दस आ गया और दस में फिर इन दोनों को भी जोड़ दीजिए, कितना आ गया, एक आ गया। कितना आ गया, एक। क्या एक जो है वो तीन से कटेगी क्या? बिल्कुल नहीं कटेगी। और जब एक तीन से नहीं कटेगी तो ये संख्या भी तीन से नहीं कटेगा। दूसरा हमको ये क्या करना है कि छः आठ और एक को जोड़ देना है। छः आठ और एक को जोड़ेंगे तो आता है पंद्रह। पंद्रह क्या तीन से कट जाएगा? बिल्कुल कट जाएगा, पाँच बार जाएगा मतलब कट जाएगा, तो ये पूरी की पूरी संख्या भी कट जाएगी। इसको और इसको दोनों चीज़ें, दोनों का कंसेप्ट सेम ही है, है ना, बस आपको समझने के लिए। अब आप ऐसे भी लगा सकते हैं, छः आठ पंद्रह हो गया, एक पाँच आया था, अब इन दोनों को भी जोड़ दीजिए, पाँच एक छः, अब छः भी तो तीन से कट जाता है। तो बिल्कुल वही कंसेप्ट है, आपको बस थोड़ा सा समझना है कि क्या चीज़ें हो रही हैं। अब यहाँ पर यह है कि हम पूरी संख्याओं को जोड़ने जाएंगे और तब जाकर डिवाइड करेंगे, है ना। और एक दूसरी बात ये हम लोग समझेंगे, मान लीजिए ये दूसरा हो गया, ये तीसरा हो गया, ये हो गया चौवन बहत्तर, है ना, और तिरसठ। ये मैंने एक संख्या ले लिया, चौवन बहत्तर तिरसठ एक मैंने संख्या लिया है। अब आपसे पूछा जाएगा कि बता दीजिए ये तीन से कटेगा कि नहीं कटेगा, तो आपको करना क्या होगा कि आप इन सभी को जोड़िए, उसके अनुसार चाहे इसके अनुसार पूरा जोड़ लीजिए। पाँच चार नौ, नौ सात सोलह, सोलह दो अठारह, है ना, अठारह अठारह छः चौबीस और चौबीस तीन सत्ताईस, कितना आ गया, सत्ताईस आ गया, है ना। फिर इन दोनों को जोड़ दीजिए, नौ आ गया, मतलब नौ जो है तीन से कट जाएगा, या आप ये भी समझ लीजिए कि सत्ताईस जो आया है ये भी तीन से कट जाएगा। जब पूरा योग जो है वो तीन से कट जा रहा है तो इसका मतलब तीन से पूरा कट जाएगा।
और भी बड़ी से बड़ी संख्याएं मिल जाएंगी तो आप कैसे समझेंगे, जोड़ेंगे सबको और तीन से डिवाइड कर देंगे। अब बात ये आती है, एक अलग तरीका होता है इसको चेक करने का। आप ना एक काम करिए, जैसे मान लीजिए आपको तीन, छः और नौ में सभी को काटना सीखिए। हम लोग इसको काट कर भी कर सकते हैं। यही नियम कन आपको नौ में भी लागू होगा। क्या कि हम ये जो संख्या दी गई होती है ना, इसको हम लोग ऐड कर करके जो भी तीन का गुणज बन रहा है उसको हम लोग काट के हटा देंगे और जो लास्ट में बचेगा वो शेष हो जाएगा और कुछ नहीं बचेगा तो शेष कुछ भी नहीं होगा। अब ध्यान से समझिए, हमने कहा यहाँ पर देखिए तीन है, तीन तो तीन से कट जाता है, छोड़ दीजिए, ये भी काट दीजिए, छः भी कट जाता है तीन से, कट दो तो कटता नहीं है, लेकिन हम ये सात दो नौ करेंगे तो ये कट जाएगा, पाँच चार नौ करेंगे तो ये कट जाएगा, कुछ बचा क्या? कुछ भी नहीं बचाना, इसका मतलब ये संख्या पूरी की पूरी संख्या तीन से कट जाएगी। आपको क्या करना है, तीन छः नौ का पेयर बनाना है। यहाँ पर भी आपने नौ का पेयर बना दिया, यहाँ पर भी आपके नौ का पेयर बना, ये कट गया। एक और नंबर लेते हैं, ये संख्या देखिए, क्या ये तीन से कटेगी क्या? अब हमको पता करना है, देखिए चार दो छः होता है, मतलब ये कट गया, छः अपने आप में ही कट जाएगा, तीन भी कट जाएगा, है ना। अब देखिए चार दो छः, ये भी छः होगा, मतलब ये भी कट गया दोनों। अब बचा क्या सात, मतलब ये संख्या आप सात से बिल्कुल भी नहीं, सॉरी तीन से बिल्कुल भी ये संख्या नहीं कटेगी। यहाँ पर ये समझिए, आप अपने इस हिसाब से भी कर सकते हैं, सभी संख्याओं को जोड़ दीजिए और यदि आप तीन से कट जा रहा है तो कट जा रहा है। दोनों चीज़ें आपको सीखना है, ये आपको जल्दी कराएगा। एग्जाम में आप प्रश्नों को जल्दी से सॉल्व करेंगे तभी जाकर कुछ होने वाला है, ठीक है। तो आप ये तीनों तरीका अपना सकते हैं, ये दोनों चीज़ें एक ही हैं, बस ये थोड़ा सा तरीका चेंज है। तो आप यदि आप इसे फॉलो करते हैं तो भी सही है, इसे फॉलो करते हैं तो भी सही है। जहाँ भी आपको थोड़ा सा भी डाउट होगा, मैं हर हर क्लास में यही कहता हूँ, थोड़ा सा भी डाउट होता है तो आप कमेंट करके आप बिल्कुल निश्चिंत होकर पूछ सकते हैं, है ना। और यदि आपको चीज़ें स्टार्टिंग में नहीं समझ में आती है तो क्लास में बिना सोचे समझे कुछ समय तक बैठे रहिए। जैसे ही कुछ दस मिनट तक आप समय देंगे आपका सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी, ठीक है। ये तो हो गया आपका किसका, rule for three. Rule for four, चार के लिए क्या नियम होता है कि हम अंतिम दो संख्याओं को देखेंगे। कौन संख्या? अंतिम दो संख्याओं को देखेंगे। यदि अंतिम दो संख्याएं चार से कट गई तो पूरी की पूरी संख्या चार से कट जाएगी। जैसे आपने लिखा नौ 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 आठ सात छः, है ना, दो चार, ये संख्या क्या चार से कटेगी? क्या चार से कटे? देखिए अंत की संख्या चौबीस है, चार से डिवाइड कर दीजिए, चार छः का चौबीस, मतलब ये चौबीस कट गया, इसका मतलब पूरी की पूरी संख्या कट जाएगी। एक और प्रश्न लेते हैं, तीन नौ छः चार आठ नौ तीन दो, क्या ये चार से कटेगी क्या? बिल्कुल कट जाएगी, क्योंकि ये जो लास्ट के दो अंक है बत्तीस, ये भी चार से कट जाता है, तो आपको ये पूरी की पूरी संख्या चार से कट जाएगी। आगे चलते हैं रूल फॉर फाइव के लिए, पांचवा रूल देखेंगे। पाँच का नियम क्या कहता है? बिल्कुल इजी होता है। पाँच के लिए पाँच का नियम कहता है कि मैं उसी संख्या को काट सकता हूँ। पाँच क्या कहता है? मैं उसी संख्या को काट सकता हूँ जिसके अंत में पाँच आए या जीरो आए। मतलब पाँच के लिए क्या है कि पाँच आ जाए या जीरो आ जाए, वही संख्या हमेशा पाँच से डिवाइड होगी। चलिए देखिए, मैंने अभी आपको बताया था दो के लिए यदि दो है तो दो के घात में एक, चार है तो चार मतलब दो के घात में दो, उसी तरह से आठ है तो दो के घात में तीन, इसी तरह से हम लोग क्रम में करते चले जाएंगे। उसी तरह से पाँच का भी लागू होता है, पाँच है तो पाँच की घात पर एक, पच्चीस है तो पाँच की घात पे दो, है ना, एक सौ पच्चीस है तो पाँच की घात पे तीन। अब ये कहना मैं क्या चाह रहा हूँ, मतलब ये यदि आपसे कोई संख्या दिया गया, मान लीजिए कोई संख्या एक, एक संख्या दी गई है, है ना, चार दो छः आठ तीन दो, ठीक है, ये एक संख्या ये दी गई है, दूसरी संख्या दी गई है तीन दो पाँच छः एक दो पाँच, है ना, ये संख्या दी गई है दोनों। इस संख्या में कहा गया बता दीजिए कि क्या ये संख्या दो से कटेगी क्या। मैंने आपको क्या बताया अंत में देखिए यदि दो है, दो या कोई सम संख्या है तो वो दो से कट जाएगी, बिल्कुल यहाँ पे दो है तो दो से कट जाएगा। इसके लिए अंत में आपको एक संख्या देखनी है। चार से कटेगी क्या, चार के लिए अंत में दो संख्याओं को देखना होता है, बत्तीस कट जाएगा आठ से, बत्तीस बिल्कुल कट जाएगा। आठ के लिए आपको अंत के तीन संख्याओं को देखना है, तो अंत के तीन संख्या बिल्कुल कट जाएगी, ये हंड्रेड परसेंट श्योर है कट जाएगा, तो ये आठ से भी कट जाएगा। तो मतलब ये हम लोग हमेशा घात को देखेंगे, वो कितने का घात लगा हुआ है उतनी संख्याओं को अंत में से देख लीजिए, वो संख्या यदि उससे कट रही है तो पूरी की पूरी संख्या कट जाएगी। सेम यही चीज़ यहाँ पर भी लागू होता है। यदि पाँच के लिए कहा गया तो पाँच के घात में एक है, इसका मतलब ये पाँच, बिल्कुल देख लीजिए क्या पाँच है, हाँ पाँच कट गया। पाँच के लिए यही नियम होता है ना कि अंत में पाँच हो या जीरो हो तो भी वो पाँच से कटेगा, यदि यहाँ पे और कोई अंक आ जाएगा तो नहीं कटेगा, तो ये कट जाएगा पूरी की पूरी संख्या पाँच से। पच्चीस, अभी आपसे पूछा गया कि क्या ये पच्चीस से कटेगी क्या, तो आप ये देखिए ये पूरी संख्या या तो आप भाग दीजिए या तो यहाँ पे पाँच क्या होता है, पच्चीस क्या होता है, पाँच का स्क्वायर होता है, पाँच का स्क्वायर मतलब दो हो जाएगा घात में, तो अंत के दो संख्याओं को देखिए क्या पच्चीस से कट रहा है, बिल्कुल कट रहा है पच्चीस से, पच्चीस है ही, तो ये पूरी की पूरी संख्या पच्चीस से कट जाएगी। वही नियम लागू होता है एक सौ पच्चीस के साथ, क्या ये संख्या एक सौ पच्चीस से कटेगी क्या, तो अंत में आप देखेंगे तीन संख्याएं दी हुई हैं, ती, सॉरी तीन के घात लगा हुआ है पाँच के, तो यहाँ पे तीन संख्याओं को देख लीजिए, क्या 125 से कट रहा है, ये तीनों 125 ही तो है, मतलब ये पूरी संख्या 125 से कट जाएगी, पूरी की पूरी संख्या 125 से भी कट जाएगी, ये पूरी संख्या 125 से भी कट जाएगी, ये पूरी की पूरी संख्या 5 से भी कट जाएगा और ये पूरी की पूरी संख्या 25 से भी कट जाएगा। यहाँ पर वही कंडीशन लागू होता है, ये दो से भी कटेगा, चार से भी कटेगा, आठ से भी कटेगा। तो ये चीज़ें आपको याद में रखनी है, याद रहेगा तो जल्दी भूलेंगे नहीं, क्योंकि अब आपको पाँच याद है तो आपको पता है पाँच का स्क्वायर होता है पच्चीस, स्क्वायर मतलब दो लगा हुआ है, पच्चीस के लिए हम लास्ट के दो डिजिट चेक करेंगे, एक सौ पच्चीस के लिए हम तीन डिजिट चेक करेंगे। इसी तरह से चेक करके हम लोग डिवाइड करेंगे और डिवाइड करने के बाद जो हम लोगों का रिजल्ट निकलेगा वो आपको आंसर टिक करना है। क्लियर है? यहाँ तक कोई डाउट हुए नहीं। चलिए अब हम लोग चलेंगे आगे रूल नंबर छः के लिए। रूल नंबर छः क्या कहता है, यहां पर देखते हैं। Rule for six, rule number छः कहता है कि यदि कोई संख्या दो और तीन से कट जा रही है तो वो छः से कट जाएगा। अब आपको दो का भी नियम पता हो चुका है, आपको तीन का भी नियम पता हो चुका है, और जो संख्या दो और तीन से कट रही है वो पूरी की पूरी संख्या छः से कट जाएगी। यहाँ पर आप देखिए और थोड़ा सा समझिए। अच्छा, एक बात आप जान लीजिए, मैंने आपको सह अभाज्य संख्या बताया था पहले क्लास में कि सह अभाज्य संख्याएं क्या होती हैं। तो सह अभाज्य संख्याएं, अच्छा एक बार जान भी लीजिए क्योंकि यहाँ पर आपको लगाना है तो जानना जरूरी है। सह अभाज्य संख्याएं, सह अभाज्य संख्याएं जो होती हैं उनका मस जो होता है ना वो हमेशा एक होना चाहिए। क्या होना चाहिए? एक। एक बात ये हमेशा याद रखना है, एक बात ये हमेशा याद रखना है कि सह अभाज्य संख्याएं जितने भी होंगे उनका मस एक होगा। जैसे मान लीजिए आपने कहा कि सात और चार, इनका मस क्या है? एक है। ये हंड्रेड परसेंट यदि इनका गुणा करेंगे तो ये अट्ठाईस से कट जाएगा, जो भी संख्या रहेगा। मतलब ये कह सकते हैं यदि आपको कोई क्वेश्चन दिया गया और पूछा गया क्या ये संख्या अट्ठाईस से कट जाएगी क्या, तो अट्ठाईस को आप लोग कैसे कर सकते हैं? अट्ठाईस को सात गुणे चार कर सकते हैं, जो कि जिसका मस कितना होगा? एक होगा, होगा ना। आप इसको चौदह गुणे दो भी कर सकते हैं अट्ठाईस, लेकिन इनका मस एक नहीं होगा, इनका मस अब दो हो जाएगा, चौदह और दो का। तो इस तरह से आपको ऐसी संख्याएं लेनी है जिनका मस एक हो जाए। यहां पर आप देखेंगे तो छः का जो मस, यहाँ पर जो संख्या हमने सहभाज्य संख्या ली है दो और तीन, दो और तीन का मस एक होता है, मतलब ये अब ये सही है, है ना, क्योंकि आपको पता है एक और छः भी कर सकते हैं हम लोग इसको। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, तीन गुणे दो भी कर सकते हैं और यही हमको लेना है, तीन और दो।
अब एक बात समझिए, मैंने आपको ये बताया कि सह अभाज्य संख्याएं होनी चाहिए, है ना, सह अभाज्य संख्याएं होनी चाहिए। मान लीजिए अब आपसे कोई कह रहा है कि बारह बता दीजिए, बारह का तो आप चार गुणे तीन कर लीजिए, है ना, बीस, बीस का भी पाँच गुणे चार कर लीजिए, मतलब वो संख्या जो पाँच और चार से कट जाएगी वो हंड्रेड परसेंट बीस से कट जाएगी। वो संख्या जो चार और तीन से कट जाएगी वो बारह से भी कट जाएगी। एक बार आपसे प्रश्न पूछा गया है बहत्तर, एक नंबर दिया गया कोई बड़ा सा, और पूछा गया कि या वो संख्या बहत्तर से कटेगी क्या, तो बहत्तर से कटने के लिए आप क्या कर सकते हैं, आपको पता है कि आठ गुणे नौ यही तो होगा, आठ नौ बहत्तर, इन दोनों का मौसम ही एक है, तो जो संख्या आठ से कट जाएगी वो आपको और नौ से कट जाएगी वो बहत्तर से अपने आप कट जाएगी। एक बात याद रखिएगा, ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो संख्या दो से तो कट रही है लेकिन तीन से नहीं कट रही है वो छः से नहीं कटेगा। दोनों कंडीशन होना चाहिए, चार से भी कटे, तीन से भी कटे तभी बारह से, दो से कटे, तीन से कटे तभी छः से कटेगी। तो छः से कटने का नियम यही होता है, जो संख्या दो और तीन से कट जाएगी। एक बार क्विक रिवीजन करते हैं स्टार्टिंग से। दो के लिए लास्ट का जो अंक होता है वो हमेशा सम होना चाहिए, इसलिए वो कटेगा। तीन के लिए सभी संख्याओं को जोड़ दीजिए या तो सभी संख्याओं का पेयर बना बना के काट दीजिए। यदि छः आ रहा है, नौ आ रहा है जोड़ने पर तो उसको काट के अलग कर दीजिए। यदि पूरी संख्या कट जा रही है तो वो आपका तीन से कट जाएगा। चार के लिए हमने क्या कहा कि लास्ट के दो डिजिट, दो अंक लेने हैं, चार भी कट जाएगा। पाँच के लिए मैंने क्या बताया, पाँच के लिए अंक यदि अंत में पाँच या जीरो है तो वो पाँच से भी कट जाएगा। छः के लिए मैंने क्या बताया कि दो और तीन, यदि छः है दो और तीन से कट जा रही है कोई संख्या तो पूरी की पूरी संख्या छः से डिवाइड हो जाएगी। क्लियर है? चलिए एक एग्जाम्पल लेते हैं और उसको देखते हैं। छः पाँच चार तीन एक दो, ये एक संख्या दी गई है और पूछा जा रहा है कि बता दीजिए क्या ये छः से कटेगी क्या। <clears throat> तो क्या ये संख्या छः से कटेगी क्या, तो इसके लिए हमको दो चीज़ें, एक दो और एक तीन से डिवाइड करना ही है। तो चेक कर लीजिए। तो दो से कटने के लिए अंत का जो इकाई अंक है वो दो या दो का गुणज होना चाहिए या सम संख्या होना चाहिए, वो बिल्कुल है, मतलब ये दो से कट जाएगा। तीन से कटने के लिए हम लोग क्या करेंगे, देखिए तीन कट जाएगा, छः कट जाएगा और पाँच चार नौ होता है, नौ जो तीन से कट जाएगा और दो एक तीन, ये बिल्कुल तीन से भी कट जाएगा, दो से भी कट जाएगा, तीन से भी कट जाएगा। इसका मतलब ये जो संख्या है ना ये छः से भी कट जाएगा। समझ में आया? एक और संख्या लेते हैं, चार पाँच छः दो एक दो, क्या ये संख्या कटेगी क्या?
आपने छः से काटने के लिए क्या कहा है कि एक संख्या दो से भी कटनी चाहिए और तीन से भी कटनी चाहिए। दो से कटने का नियम आपने जानता है, आप जानते हैं कि क्या है होता है, अंत में इकाई अंक जो होता है वो सम संख्या होनी चाहिए, बिल्कुल है, दो से कट जाएगी। तीन के लिए देखते हैं, तीन से छः कट जाएगा, है ना, दो और एक, तीन ये भी कट गया, चार और दो छः होता है, ये भी कट गया, बचा क्या पाँच, पाँच जो कि तीन से बिल्कुल नहीं कटता है, इसलिए संख्या तीन से नहीं कटेगी। दो से कटने के बावजूद भी ये तीन से नहीं कटी, इसका मतलब ये छः से बिल्कुल भी नहीं कटेगी ये संख्या। समझ में आया? इसी संख्या को चेक करें कि क्या ये बारह से कटेगा क्या, तो आपको किससे चेक करना पड़ेगा, एक बार चार से, एक बार तीन से। तो हमने यहाँ पर देखा था कि ये तीन से कट गई है, तो चार से चेक करते हैं, लास्ट के दो अंक बारह है, तो मतलब ये संख्या बारह से भी कट जाएगी। स्पष्ट है? तो आपको ये याद रखना है, आप यहाँ पर एक गलती नहीं करेंगे। जैसे यहाँ पर मैंने कहा बता दीजिए बारह से कौन सी संख्या कटेगी, तो आप छः और दो से काटने नहीं जाएंगे कि जो संख्या छः से कट जाए, जो संख्या दो से कट जाए, आपका प्रश्न गलत हो जाएगा। आपको हमेशा वैसे गुणनखंड लेने हैं, वैसे गुणनखंड इनके करने हैं जिनका मास जो हो वो एक हो, तभी तो मतलब कुल मिला के सह अभाज्य संख्याएं लेनी है, तभी तो ये सभी आपस में डिवाइड करेंगे। अभी हम लोग अंत में इससे संबंधित सभी प्रश्नों को देखेंगे, बहुत सारे प्रश्न बनते हैं और बहुत सारे प्रश्नों को देखेंगे, ठीक है। अगला हम लोग देखेंगे रूल फॉर सेवन। किसके लिए? Rule for seven. यहाँ पर हम दो तरीके देखने वाले हैं। एक तो आप जो लोग हमेशा आप लोग पढ़ते हैं वो रूल देखेंगे, और एक और अन्य रूल देखेंगे जो कि परीक्षा में पूछता है। कभी-कभी आप देखेंगे ना, अभी एक प्रश्न मैं आपको दूंगा, देगा कि सात, ग्यारह और तेरह से कटने वाली संख्याएं। तो सात, ग्यारह और तेरह से कटने वाली संख्याएं वो कौन सी होती हैं, आप कैसे पता करेंगे, जब आपको पता रहेगा तब ना। तो मैं यहाँ पे एक ऐसा रूल बताऊंगा जो सात, ग्यारह और तेरह से हमेशा कटेगी। नियम एक ही रहेगा और वो तीनों जो हैं उस पर लागू होगा। लेकिन पहले आप, अ, बेसिक समझिए कि ये जो सात होता है ये किससे कटेगा। हमेशा याद रखना है, इसके लिए क्या करना पड़ता है, जो इकाई का अंक होता है, इकाई का अंक जो होता है उसको हम लोग क्या करते हैं, दो से गुणा कर देते हैं। इकाई के अंक का दो गुना करते हैं और फिर बचे हुए संख्या, बचे हुए संख्या से क्या करते हैं, घटा देते हैं। और ये तब तक क्रम करते रहेंगे जब तक आपकी संख्या जो है बच ना जाए। ये कब तक करते रहेंगे, जबकि आपकी संख्याएं बच नहीं जाती हैं। एक एग्जाम्पल लेते हैं, एक एग्जाम्पल लेके इसको पहले समझते हैं, है ना। छः एक छः तीन एक, ये देखिए नंबर छः एक छः तीन एक। तो सबसे पहले हमको क्या करना है कि इकाई अंक क्या है, एक है, इसका दो गुना करेंगे, इकाई अंक का दो गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा, दो। मैंने कहा बचे हुए संख्या में घटाना है, अब एक को तो हटा दीजिए, बचा हुआ क्या है, छः एक छः तीन, इसी में से दो को घटा दीजिए, देखिए कितना आ गया, एक छः एक छः। फिर इसका दो गुना करेंगे, है ना, फिर इसमें से घटा देंगे, छः एक छः में से दो घटा दीजिए, जो बची हुई संख्याएं हैं, यहाँ पर बची हुई संख्या ये थी, यहाँ पर अब यहाँ पर घटा दीजिए, कितना आ गया, चार एक और छः। अब बची हुई संख्या क्या है, ये है, यहाँ पर ये है ना। तो चार का दो गुना करिए, यहाँ पे क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा। तो इकसठ में से फिर आठ को घटा दीजिए, है ना। जैसे ही आप इकसठ में से आठ को घटाएंगे तो मान लीजिए आपका कितना आ जाएगा, तिरपन आ जाएगा। कितना आ गया, तिरपन आ गया। क्या तिरपन जो है वो सात से कटता है क्या? तिरपन जो है वो सात से कटता है क्या? नहीं कटता है। और जब वो सात से नहीं कटता है, इसका मतलब ये जो संख्या है वो सात से नहीं कटेगी। क्लियर है? वो संख्या सात से नहीं कटेगी। क्लियर है? चलिए इसके बाद एक और संख्या लेते हैं, चेक करते हैं उसको। मान लीजिए संख्या मैंने ले लिया दो चार जीरो दो चार, ये संख्या मैंने लिया। क्या बताइए, क्या ये सात से डिवाइड होगी, सात से कटेगी? देखिए चेक करने का तरीका क्या होता है, पहली वाली संख्या का हम दो गुना करेंगे और बचे हुए संख्या से घटाएंगे। तो दो का दो गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो किसमें से घटाएंगे, बयालीस जीरो चार में से घटा दीजिए, बचा कितना, बयालीस सौ बच गया। इस जीरो का फिर दो गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, जीरो, और किसमें से घटाएंगे फिर चार सौ बीस में से घटा देंगे जीरो, तो कितना आ जाएगा, चार सौ बीस ही आ जाएगा। फिर इस जीरो का दो गुना करेंगे तो फिर बयालीस में से जीरो घटाएंगे और आ जाएगा आपका बयालीस। अब यहाँ पे बयालीस आ गया, आपको पता है ना बयालीस आपका सात से कट जाता है, सात छक्का बयालीस होता है, ये बिल्कुल सात से कट जाएगा, सात छक्का बयालीस। इसका मतलब ये है ये जो संख्या आपको मिला है ये संख्या बिल्कुल सात से कट जाएगी, बिल्कुल सात से कट जाएगी। जब आपका नंबर छोटा होगा तो आप ऐसे ही सात को सॉल्व करेंगे। कैसे सॉल्व करेंगे, जैसे मैंने आपको दिया है, ठीक है। लेकिन जैसे ही संख्याएं बड़ी हो जाती हैं तब क्या करेंगे, छोटी संख्याओं के लिए तो ये करेंगे, जैसे इकाई का अंक दोगुना करेंगे और बचे हुए संख्या में क्या करेंगे उसको घटाते हुए जाएंगे और अंत में जब तक वो आपका सात से कट नहीं जाता है तब तक उसको लेके चलते चलेंगे हम लोग, ठीक है। लेकिन मान लीजिए संख्या दो सौ इकतालीस और दो सौ इकतीस, दो सौ इकतालीस और दो सौ इकतीस, तीन सौ पैंतालीस कर लीजिए, थोड़ा समझ में भी आना चाहिए। दो सौ इकतालीस और तीन सौ पैंतीस ये संख्या दी गई है। अब ध्यान से आपको समझना है, ये थोड़ा सा संख्या बड़ा हो गया तो जैसे ही आपको पेयर दिखने लगे ना, तीन तीन का पेयर बना लीजिए। क्या करना है, तीन तीन का पेयर बना लीजिए। एक पेयर यहाँ पर हो जाएगा, दूसरा पेयर यहाँ पे। और अब कुछ भी नहीं करना है, इस पेयर में से इस पेयर को घटा दीजिए। इस पेयर में से दो आपने जोड़ा बना लिया, इन दोनों जोड़ों में से इनको इनको क्या करना है, घटाना है। अब घटाइए 345 में से 241 घटा दीजिए, यहाँ पे चार जीरो और एक, एक सौ चार आ गया। अब चेक कर लीजिए कि क्या ये सात से कटेगा क्या, सात से कटेगा क्या, भाग दे के देख लीजिए, है ना, बिल्कुल नहीं कटेगा, बिल्कुल नहीं कटेगा। और जब ये सात से नहीं कटेगा, ये पूरी की पूरी संख्या सात से नहीं कटेगी। अच्छा, अब आपको ये भी देखना है कि यह 104 आया था, 104 11 से कटेगा क्या, नहीं कटेगा, मतलब ये संख्या 11 से भी नहीं कटेगी। क्या ये संख्या 13 से कटेगी क्या? बिल्कुल 13 से कट जाएगी, है ना। 13 में जब आप 8 का पहाड़ा पढ़ेंगे, तेरह अट्ठे एक सौ चार होता है, है ना, तब जाकर ये क्या हो जाएगा, मतलब ये संख्या 13 से कट जाएगी। मतलब ये जो रूल मैंने आपको बताया, जब संख्याएं आपकी बड़ी बड़ी दी हुई हो तो आप तीन तीन का पेयर बना लीजिए और उसको आपस में घटा दीजिए। यदि वो सात से कट जा रही है तो सात से कट जाएगी, ग्यारह से कट जा रही है तो ग्यारह से भी कट जाएगी, और यदि वो तेरह से कट रही है तो तेरह से भी कट जाएगी। ठीक है, यहाँ तक तो चीज़ें क्लियर होंगी। अब आपको ये समझ में आ रहा होगा कि सर चलिए बड़ा कोई बड़ा सा प्रश्न दे दीजिए जिसमें आपको ये समझ में आ जाए कि ये छोटी छोटी संख्याओं को तो हम ऐसे भी सॉल्व कर लेते हैं इसको, कोई बड़ी सी संख्या देकर आप बताइए तब ना समझ में आए। तो चलिए एक बड़ी संख्या आपको लिखनी है दो सौ चौंसठ छः सौ इकतालीस, दो सौ चौंसठ छः सौ इकतालीस। पहले मैं ये लिख रहा हूँ और आप इसको क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। एक सौ तेईस पाँच सौ पच्चीस, ये हो गई आपकी संख्या दी हुई। अब आपको बताना है क्या ये संख्या सात, ग्यारह या तेरह से कटेगी क्या। तो पहले आपको ये बताना है क्या ये संख्या सात से कटेगी क्या। अब आपके दिमाग में आ गया इतनी बड़ी संख्या, मैं इसका दोगुना करूं, फिर उसके बाद इतने में से माइनस करूं, फिर इसका दुगुना करूं, फिर इतने में से माइनस करूं, ये कैसे पॉसिबल है, इतना कठिन सवाल कैसे दे सकते हैं। एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है ये, एग्जाम में यूपी पुलिस के एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है। तब जाकर यहाँ तक तो ठीक है, ये नियम है, जैसे ही इतना बड़ा सवाल देगा तब जाकर आपका दिमाग घूमने लगेगा कि अब क्या किया जाए।
ऐसे प्रश्न अधिकतर आप देखेंगे एसएससी की परीक्षाओं में मिलता है। आपके उत्तर प्रदेश पुलिस में एक बार सेम यही परीक्षा में दिया गया प्रश्न है, इसलिए मैंने इसको, इस कॉन्सेप्ट को आपके सामने रखा है। अभी मैं आपको एक दो और सवाल बताऊंगा, लास्ट में बताऊंगा जब सारे प्रश्नों को करवाने लगूंगा तब। अब देखिए इसको पहले समझिए। मैंने कहा पेयर बनाइए, ये देखिए पेयर बन गया, ये पेयर बन गया, ये भी बन गया, ये बन गया। अब आपको करना क्या है, जो ऑड और इवन, ये मान लीजिए ऑड हो गए, ये इवन हो गए, तो इसको क्या करेंगे, दोनों को जोड़ के घटा देना है। तो पहले आप दोनों इसको इसको जोड़ लीजिए, दो सौ चौंसठ एक सौ तेईस जोड़िए, कितना आएगा, चार तीन सात छः दो आठ और दो एक तीन, तीन सौ सत्तासी आ गया। इसको भी जोड़ लीजिए, छः सौ इकतालीस पाँच सौ पच्चीस जोड़िए, पाँच एक छः चार दो छः छः पाँच ग्यारह, ग्यारह सौ छाछठ, दोनों को माइनस करिए, ग्यारह सौ छाछठ तीन सौ सत्तासी माइनस कर दीजिए, कितना आएगा भाई, है ना। ये देखिए सोलह में से सात जाएगा तो कितना बचेगा, नौ बचेगा। सोलह में से सात जाएगा तो कितना बचेगा, नौ। यहाँ पर हो गया पाँच, पंद्रह में से आठ जाएगा तो सात बचेगा, और यहाँ पर हो गया आपका जीरो, दस में से तीन गया सात। क्या ये संख्या सात सात नौ जो आया है ये सात से कटेगा क्या? बिल्कुल नहीं कटेगा। सात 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 होता तो कट जाता, सात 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 होता तो कट जाता, लेकिन सात सात नौ है तो ये नहीं कटेगा। ग्यारह से कटेगा क्या? ग्यारह सत्तर सतहत्तर होता है, फिर नौ बच जाएगा, ग्यारह से भी नहीं कटेगा। ना तो ये सात से कटा, ना तो ये ग्यारह से कटा, तेरह से एक बार चेक करेंगे। तो यदि आपका तेरह से कट जा रहा है तो संख्या तेरह से कट जाएगी, नहीं कट रहा है तो नहीं कटेगी। ठीक है, चलिए अब ऐसा आपके मन में भी आ रहा होगा कि चलिए पेयर नहीं बने तो क्या करेंगे। तो देखिए उस कंडीशन में आपको क्या करना है, जब आपका पेयर नहीं बनता है तब आपको ये करना है कि उसको आप पेयर बनाने के लिए जीरो लगा देंगे, है ना। पेयर बनाने के लिए क्या लगाएंगे, मान लीजिए आपको दिया हुआ है छः सौ इकतालीस, एक सौ तेईस, पाँच सौ पच्चीस, यही बस दिया हुआ है। तो आपको देखिए एक दो तीन पेयर दे दिया। जब दो पेयर दिया हुआ था तब तो नॉर्मल आप घटा ले रहे थे, चार दिया हुआ तब फिर नॉर्मल तरीके से आप घटा लेंगे। लेकिन यदि आपको ये तीन पेयर मिल गया तब क्या करेंगे, तो आप इसको ऐसे बना लीजिए और इसको रहने दीजिए, या तो ये समझ लीजिए कि जीरो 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 के साथ है, जो घटाएंगे तो यही आएगा। इन दोनों को जोड़ के इसमें से घटा दीजिए, जो संख्याएं आ रही हैं वो सात, ग्यारह और तेरह से कट जाएंगी, तो आपके उत्तर जो होगा निकल के चला आएगा। ठीक है, यदि इसमें कोई भी डाउट होगा तो आप कमेंट करिएगा, मैं नेक्स्ट क्लास में इसको फिर से जैसे मैं आपको कमेंट देख लूँगा तो किसी क्लास में इसको मर्ज कर दूंगा। ठीक है, चलिए ये हो गया सात। आठ से कटने का जो नियम होता है वो क्या होता है वो देखते हैं। आठ के लिए क्या नियम होता है, आठ के लिए क्या नियम होगा ये देखिए, बिल्कुल आसानी से समझिए और समझ जाएंगे। और आठ का मैंने आपको लगभग दो बार बता दिया है ना। कुछ नहीं होता है, अंतिम के तीन संख्या, अंतिम के तीन संख्या किससे कट जाए, अंतिम के तीन संख्या किससे कट जाए, है ना, जो है वो आठ से कट जाए, तो ये संख्या जो है आठ से पूरी की पूरी तरह विभाजित हो जाएगी। जैसे मैंने लिखा तीन जीरो चार जीरो छः चार, अंतिम की तीन संख्या लीजिए, क्या हो जाएगी, चौंसठ। जीरो चौंसठ है तो जीरो का कोई वैल्यू नहीं है, तो चौंसठ क्या आठ से कटेगा क्या, बिल्कुल कट जाएगा। एक और संख्या लीजिए सात आठ तीन चार छः आठ छः चार, क्या ये संख्या चौंसठ से कटेगी क्या, सॉरी आठ से कटेगी। देखिए तीन संख्या लीजिए, आठ सौ चौंसठ हो गया, आठ का और हाँ बिल्कुल कट जाएगा, तो ये भी कट जाएगा। मतलब आपको आठ के लिए करना क्या है, अंतिम के तीन संख्याओं को लीजिए, यदि वो आठ से कट जा रही है तो कट जाएगी। चलिए भैया ये तो सही है, बहुत बढ़िया। लेकिन आप एक और तरीके से कर सकते हैं, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया। एक और तरीका है, जैसे मान लीजिए आपको कोई संख्या मिल गया तीन छः आठ जी दो चार पाँच सात एक दो तीन ले लीजिए, है ना। तो आप तो देखते हैं, पता कर गए होंगे कि लास्ट की तीन संख्या आठ नौ बहत्तर, उसके बाद तीन बचेगा, तो वो ये कटने वाला नहीं है। एक तरीका और है, क्या है कि आप देखेंगे जब, और ये तरीका तभी लगता है जब ये संख्या, तीसरी संख्या क्या हो, सैकड़े वाला जो संख्या हो वो विषम हो। जैसे ही ये विषम होता है ना, तो जो दो संख्याएं बचती हैं, तेईस बच रहा है, और तेईस में, तेईस में क्या करना है आपको, चार जोड़ देना है, तेईस में चार जोड़ देना है, सत्ताईस आ जाएगा, सत्ताईस आ गया। तो क्या ये सत्ताईस आठ से कटेगा क्या? नहीं कटेगा, इसलिए पूरी संख्या नहीं कटेगी। ये एक अलग स्पेशल रूल है, इसलिए मैंने आपको बताया है। मैंने एक संख्या ले लिया नौ जीरो छः चार, क्या ये आठ से कटेगी? आप देखते ही पता कर लिए होंगे कि हाँ ये आठ से कटेगी। इसके अकॉर्डिंग अब देखने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको जो पसंद आए ये वाला इसको करिए, ये वाला पसंद आए इसको करिए। नॉर्मल तरीके से आप याद करेंगे सारी चीज़ें आपको याद हो जाएंगी। लेकिन कुछ स्पेशल मैं इसलिए बता रहा हूँ कि प्रश्नों का तरीका जो है अब बदलता जा रहा है और उसके अकॉर्डिंग हमको काम करना है, है ना, उसके अकॉर्डिंग चलना है। आगे हम लोग अब देखेंगे रूल ऑफ रूल फॉर नाइन, इसी में देख लेते हैं, मिटाएं क्या, rule for nine. Rule for nine के लिए क्या होता है, कुछ भी नहीं होता है। ये जैसे मैंने आपको तीन का नियम बताया था, रूल तीन का जो नियम है डिट्टो यही नौ पे लगेगा। जैसे तीन के लिए मैंने क्या बताया था, आप तीन सबको जोड़ लीजिए, सबको जोड़ लीजिए, जो तीन से कटेगा तीन से कट जाएगा, सबको जोड़ लीजिए, यदि नौ से कट रहा है नौ से कट जाएगा। जैसे मान लीजिए कोई संख्या दी हुई है ये, क्या ये संख्या नौ से कटेगी क्या? तो ये संख्या नौ से कटने के लिए क्या करेंगे आप, एक दो ये सभी संख्याओं को आप जोड़ लीजिए, यदि वो नौ से कट रही है इसके मतलब पूरी संख्या कट जाएगी। लेकिन आपको ये समझना है, अब ये यहाँ पे जोड़ने जाए फिर जितना बड़ा सा अंक आएगा फिर इसको हम लोग नौ से भाग देंगे, तब हमको पता चलेगा कि या ये नौ से कट रही है नहीं कट रही है। लेकिन आपको हमको वैसे करना भी नहीं है, हमको तीन और छः के रूल में क्या करना है, अब इसको पेयर को ढूंढिए और निकाल दीजिए। जैसे सात और दो नौ हो गया, मतलब ये नौ से कट गया।
और क्या हो गया सात दो नौ, ये भी हो गया, ये भी नौ से कट जाएगा। पाँच चार नौ, ये भी नौ से कट जाएगा, मतलब ये सारी की सारी संख्या नौ से कट जाएगी, यहाँ पर ये पक्का हो जाएगा। तो इस तरह से आप नौ को देख सकते हैं। आगे चलेंगे rule for ten. Rule for ten, दस के लिए बिल्कुल इजी है कि इकाई अंक, इकाई अंक क्या होना चाहिए, हमेशा जीरो होना चाहिए, तभी दस से कटेगा, अन्यथा दस से कटने वाला बिल्कुल भी नहीं है। दस से कटने का सिंपल सा नियम है इकाई अंक जीरो। अच्छा, यहाँ पर ये नियम लागू हो सकता है कि यदि आपसे कोई संख्या दी गया कि दस, तो ये हमेशा दस के घात एक होगा, है ना। सौ हो गया, इसका मतलब दस के घात दो हो गया, और एक हज़ार हो गया तो इसका मतलब दस के घात तीन हो गया। इसी तरह संख्या चलती चली जाएंगी। लेकिन आपको ये समझना है, यदि कोई संख्या दी गई है, बताइए दस से कटेगा क्या, अंतिम का एक अंक देखिए वो भी क्या जीरो होना चाहिए। अंतिम के दो अंक देखिए सौ से कट जाएगा, अंतिम के तीन अंक देखिए एक हज़ार से कट जाएगा, बिल्कुल, और वो हमेशा जीरो ही होना चाहिए। और एक हज़ार से कटने के लिए यही कंडीशन होता है तीनों जीरो हो, सौ से कटने के लिए यही कंडीशन होता है दोनों जीरो हो, दस से कटने के लिए यही कंडीशन होता है कि वो जीरो हो, इकाई अंक जो होता है, ठीक है। तो यहाँ तक तो हो गया दस का। अब हम लोग बात करेंगे ग्यारह का। Rule for eleven, rule for किसके लिए, इलेवन के लिए। ग्यारह के लिए हम लोग क्या नियम अपनाएंगे, तो एक आसान सा नियम है और एक और भी आसान सा नियम है, मतलब ग्यारह के लिए आसान सा ही नियम है। प्रश्नों को देखिएगा, प्रश्न जो है आजकल के एग्जाम में वो ग्यारह से ही ज़्यादा पूछ रहा है, है ना। तो चलिए अब इसको देखिए, ग्यारह के लिए हम लोग करते क्या है, पहले तो एक संख्या लिखेंगे, एक संख्या लिख लेते हैं, फिर उसके बाद हम लोग समझेंगे कि कैसे करेंगे। बाईस बत्तीस पैंतालीस, बाईस बत्तीस पैंतालीस सड़सठ, है ना, ये संख्या आपको मिली। तो आप क्या करेंगे, कैसे पता करेंगे कि ये ग्यारह से कटेगा कि नहीं कटेगा। अच्छा, कभी-कभी क्या होता है, आप लोग ऐसे गलती कर देते हैं कि ऐसे ही कंटिन्यू एक दो तीन चार, एक दो तीन चार संख्याओं को जोड़कर घटा देते हैं। जो लोग नियम अच्छे से पढ़े हैं वो सही करते हैं। देखिए होता क्या है कि सबसे पहले आप क्या करेंगे, यहाँ से उठाएंगे, एक अंक छोड़कर दूसरे पे जाएंगे, फिर उसके बाद एक अंक छोड़कर दूसरे पे जाएंगे, फिर उसके बाद एक अंक छोड़कर दूसरे पे जाएंगे, अंत से फिर स्टार्ट करेंगे। यदि संख्या बच गई तो फिर एक छोड़कर जिस पे हो गया उसको छोड़ दीजिए, ऐसे जाएंगे, है ना। कुल मिला के पहले आठ नंबर्स को जोड़ लेना है, फिर उसके बाद सम नंबर को जोड़ लेना है और सबको जोड़कर घटा देना है। चलिए पहले इस वाले ऊपर वाले पहले दो पर आया है, दो प्लस तीन पर गया है, तीन प्लस चार पर है, चार प्लस फिर उसके बाद छः पे है छः। उसके बाद बचा क्या इधर से सात प्लस पाँच प्लस दो प्लस दो, इन्हीं दोनों संख्याओं को आपको घटा देना है और ये जब संख्या घटाए जाएंगी तो आपका या तो जीरो आना चाहिए, या तो ग्यारह आना चाहिए, या तो ग्यारह का कोई गुणज होना चाहिए। मतलब जो ऐसी संख्या आ जाए जो ग्यारह से कट जाए। अब यहाँ पे जोड़ के देखिए, छः चार दस, तीन तेरह दो पंद्रह आ गया, माइनस सात पाँच बारह और दो दो चार, सोलह आ गया। आया क्या आंसर आपका? आया क्या? ये पंद्रह है, ये सोलह है, आंसर आपका माइनस एक आ रहा है। आंसर आपका क्या आ रहा है? माइनस एक, है ना। माइनस की जरूरत नहीं है, आपको ये समझना है कि एक आ रहा है। जब आपका आंसर एक आ गया या माइनस एक आ गया, जीरो आना चाहिए था या कोई ग्यारह का गुणज होना चाहिए था, वो तो है नहीं। इसका मतलब ये ग्यारह से बिल्कुल भी नहीं कटने वाला है, ये ग्यारह से बिल्कुल भी नहीं कटने वाला है, है ना। चलिए एक और संख्या ले लेते हैं, उसको भी समझते हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये जो संख्या है क्या ये ग्यारह से कटेगा क्या? तो सबसे पहले एक लीजिए, फिर एक संख्या छोड़िए, फिर तीन लीजिए, फिर एक संख्या छोड़िए, पाँच लीजिए, फिर एक संख्या छोड़िए, सात लीजिए। लिख लीजिए सभी को, एक प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात। फिर जितनी संख्याएं बची हैं सबको जोड़ लीजिए, चार दो प्लस चार प्लस छः प्लस आठ, ये हो गई। दोनों को जोड़ के माइनस कर दिए, सात पाँच बारह तीन पंद्रह एक सोलह माइनस चार दो छः, छः बारह आठ बीस। यहाँ पे आंसर आपका क्या आ रहा है? माइनस चार, जो कि बिल्कुल भी गलत है। आपका आना क्या चाहिए? जीरो या तो ग्यारह आना चाहिए। क्या आना चाहिए? जीरो। इन दोनों का अंतर हमेशा जीरो आना चाहिए, या तो ग्यारह का आना चाहिए या तो ग्यारह का कोई गुणज आना चाहिए, तभी तो ये ग्यारह से कटेगा, अन्यथा ग्यारह से कटने वाला नहीं है, है ना। देखिए बाईस बत्तीस, एक और संख्या लिखते हैं, बाईस बत्तीस पैंतालीस है, सड़सठ और अठहत्तर। अब इस संख्या को आप चाहें तो इस तरीके से कर लीजिए। पहले आप क्या करेंगे, सभी एक एक छोड़ के संख्याओं को ले लीजिए, या तो स्टार्ट से करिए, यहाँ पर जाएंगे ऐसे से, या तो इससे करिए, कोई दिक्कत नहीं है, चाहे जहाँ से आप स्टार्ट कर दीजिए। पहले जहाँ से स्टार्ट करना है यहाँ से स्टार्ट करेंगे, एक छोड़िए यहाँ पर आइए, फिर इसको छोड़िए यहाँ पर आइए, फिर इसको छोड़िए यहाँ पर आइए, इसको छोड़ दीजिए यहाँ पर आइए, हो गया। तो क्या गया, दो तीन पाँच चार नौ छः पंद्रह और पंद्रह पाँच बीस दो बाईस आ गया। माइनस क्या करना है, दो दो चार और चार पाँच नौ आठ सत्रह, कितना आ गया, ये आपका आंसर पाँच आएगा। ये भी संख्या जो है कटने वाला नहीं है, है ना। दो दो चार चार पाँच नौ नौ सात सोलह, अच्छा एक मिनट एक मिनट, कितना आ जाएगा ये, यहाँ पर हो गया दो तीन पाँच चार नौ, नौ छः पंद्रह और पंद्रह सात बाईस हो गया। उसके बाद माइनस करना दो दो चार, चार पाँच नौ, नौ सात सोलह होता है और सोलह नौ चौबीस होता है, सोलह आठ चौबीस होता है। ये आ गया आपका माइनस दो, बिल्कुल ये भी ग्यारह से नहीं कटेगा। अब हम लोग क्या करेंगे, सीधे प्रश्नों पर चलेंगे और प्रश्नों को देखेंगे कि प्रश्न किस तरह से परीक्षा में पूछता है और किस तरह से हम लोगों ने अभी तैयारी की है। ठीक है, प्रश्नों को करने से पहले वीडियो को एक बार फिर से देख लीजिएगा, उससे क्या होगा कि आपको एक बार सारे क्वेश्चन रिवीजन हो जाएंगे। जो भी आपने नियम पढ़ा, नियम आपको याद रहने चाहिए। याद करने का तरीका ये नहीं बैठ कर रटिए, याद करने का तरीका ये है कि एक दो बार वीडियो देख लेंगे, पूरा का पूरा क्लियर हो जाएगा, कोई डाउट नहीं रहेगा। कहते ठीक है, ये क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन को देखिए, इस प्रश्न में आपको देखिए कैसे सॉल्व करना है, ध्यान से पहले देखिए। आपको प्रश्न दिया गया है कि यदि कोई संख्या है, वो संख्या छः आठ सात एक्स दो नौ है, कहा जा रहा है कि संख्या को नौ से डिवाइड किया जाए, नौ से विभाजित किया जाता है, तो आप दो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। अब ये है क्या भाई, दे क्या दिया ये, अभी तक तो आपने पढ़ा कि छः आठ सात दो नौ इस संख्या को नौ से भाग दे रहे थे, तब आप नियम निकाल रहे थे भाई ठीक है नौ सात दो नौ है ना, अब ये कटने वाला है नहीं। तो अब आप क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए x दिया है, मतलब ये जो x है ना, ये कोई वैल्यू है, एक वैल्यू है, इसी वैल्यू को हमको रखना है और पता करना है कि यहाँ पर क्या होगा, है ना, यहाँ पर क्या होगा इस वैल्यू में। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले ध्यान से देखिए, हम लोग नौ नौ का पेयर निकाल लेते हैं क्योंकि हमको पेयर से ही निकालना है। आप अपने तरीके से भी कर सकते हैं कि सबको जोड़ दीजिए। देखिए दोनों तरीके से सॉल्व करते हैं, आप दोनों तरीके से समझ जाएंगे। छः प्लस आठ प्लस सात प्लस एक्स प्लस दो प्लस नौ, है ना, ये जितना भी आएगा ना वो हमेशा नौ से कट जाएगा। यदि वो नौ से कट जाएगा तो यहाँ पर एक ऐसी वैल्यू रखनी पड़ेगी जो नौ से कट जाए। ध्यान से देखिए, आपको यही पता है ना, नौ से कटने के लिए हम लोग सारी संख्याओं को जोड़ते हैं, तो आठ छः चौदह, चौदह छः बीस एक इक्कीस और इक्कीस नौ तीस दो बत्तीस, बत्तीस प्लस यक्स आ गया। अब बत्तीस आ गया। अब आप ऐसा नंबर यक्स में सोच लीजिए कि बत्तीस में जोड़े और नौ से वो कट जाए। नौ नौ चौक छत्तीस होता है, है ना, मतलब यक्स के जगह पे यदि हम चार रख दें तो ये छत्तीस बटा नौ हो जाएगा और ये कट जाएगा। तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, x की वैल्यू चार आ जाएगी, लेकिन x की नहीं टू एक्स की पूछा है, मतलब दो गुणे एक्स का पूछा है, मतलब x के जगह पे आप चार रख देंगे तो दो गुणे चार, मतलब इसका जो आंसर होगा वो आठ हो जाएगा।
ये तो इस तरीके से। दूसरा तरीका आपका सेम यही प्रोसेस होगा, बस दूसरा तरीका क्या होगा कि आप यहाँ से पहले देख लीजिए कि नौ कट जाएगा, सात दो नौ कट जाएगा, है ना। अब आपके पास बचा क्या, आठ छः प्लस आठ प्लस एक्स बच गया, चौदह प्लस एक्स बच गया, इसी को नौ से काटना था, है ना। अब यहाँ पे क्या रखें, नौ दूनी अट्ठारह होता है, देखिए फिर से चार के वैल्यू रख देंगे तो ये अट्ठारह बटा नौ हो जाएगा, जो ये कट जाएगा, मतलब ये x की वैल्यू चार आ जाएगी। तो यही प्रोसेस आपको फिर कर देना है, तो आपकी जो आंसर आएगा यहाँ पर आठ आ जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, अगला प्रश्न जो है कि यदि सत्रह एक्स और तीन है, ये तीन से विभाज्य है, किससे? कह रहा है कि ये जो संख्या है ना, ये तीन से पूरा का पूरा कट जा रहा है, और ये जब संख्या तीन से पूरा पूरा कट जा रहा है तो आपको यहाँ पर x की वैल्यू बता दीजिए कि x की वैल्यू क्या होगी। ऐसे ही प्रश्न पूछता है परीक्षा में, है ना। तो आपको पता है कि ये जो तीन है तीन भी कट जाएगा, सात एक आठ मतलब अब नहीं कटेगा, एक प्लस सात प्लस एक्स ये जो है तीन से कट जा रहा है। यही परीक्षा में जो प्रश्न है जो बोला जा रहा है, मतलब आठ प्लस एक्स, इसको जोड़ दीजिए, सात एक आठ प्लस एक्स, ये हो गया आपका तीन। यहाँ पर आप काटेंगे, अब आपको यहाँ पर एक्स पे ऐसी संख्या चाहिए जो तीन से भाग देने पर कट जाए और आठ में जोड़ना हो। तो आपको पता है ना कि तीन दूना छः होता है, है ना, और यहाँ पर क्या रखें, तीन त्रिका नौ होता है, आप यहाँ पे x की वैल्यू एक रख दीजिए तो ये आपका कट जाएगा। ऐसा नहीं है, आप यहाँ पे x की वैल्यू और भी कुछ रख सकते हैं, लेकिन आपको सबसे पहले क्या मिला, एक, तो x की वैल्यू जैसे ही एक रखेंगे तो नौ हो जाएगा और ये बिल्कुल कट जाएगा, तीन त्रिका नौ, है ना। आपके पास ऑप्शन रहेंगे, कभी-कभी ये पूछता भी है कि सबसे छोटी से छोटी मान कौन सा रखें कि वो आपका ये संख्या हो जाए, वहाँ पे x की वैल्यू निकाल दीजिए। तो ऐसे प्रश्न जल्दी देखने को परीक्षा में तो नहीं मिले हैं, लेकिन हाँ ये इसके लिए तैयार रहिएगा, ऐसे प्रश्न आपके परीक्षा में आएंगे। चलिए ये समझ में आ गया होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, यहाँ पे x की वैल्यू क्या आ जाएगी, एक आ जाएगी। अगला प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है कि यदि, है ना, अठारह ए फोर, है ना, कह रहा है कि ये चार से पूरी पूरी कट जा रही है, ये चार से पूरा का पूरा कट जा रहा है, तो बता दीजिए क्या मान रखें यहाँ पर ए पर। आपको पहले से ही पता है चार से कटने के लिए क्या आना चाहिए, चार से कटने के लिए अंत की दो संख्याएं कटनी चाहिए, तो ए के स्थान पे एक रखेंगे तो चौदह तो कटेगा नहीं, ए के स्थान पे दो रख दीजिए, देखिए चौबीस कट गया, मतलब ये पूरी संख्या कट जाएगी, मतलब ए का जो वैल्यू होगा वो आपका दो हो जाएगा। ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, दो हो जाएगी। ठीक है, आगे चलते हैं, आगे के प्रश्नों में देखेंगे यहाँ पर अगला प्रश्न क्या कह रहा है? अगला प्रश्न कह रहा है कि आठ से विभाजित होने वाली कोई संख्या पाँच दो चार पाँच दो चार एक्स से कटी जा रही है। मतलब आपको ये बताना है कि आठ से विभाजित होने वाली कोई संख्या है जो ये है, तो आपको यहाँ पर x की वैल्यू निकालनी है। तो कुल मिलाकर ये कह रहा है कि आठ से विभाजित होने वाली कोई संख्या है, जो संख्या ये है, वहाँ पर आपको x की वैल्यू फाइंड करना है। आठ के लिए मैंने क्या नियम बताया था? आठ के लिए मैंने ये नियम बताया था कि अंतिम के तीन संख्या यदि आठ से कट जा रही है तो पूरी की पूरी संख्या कट जाएगी। चार दो छः है ना, प्लस एक्स बटे आठ। अब आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, यहाँ पे क्या वैल्यू पुटअप कर दें, ये क्या कर दिया मैंने, ऐसा नहीं होगा। ये देखिए चौबीस है और ये x है, इसको हम लोग क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। आठ त्रिक चौबीस, ये देखिए कट गया, चौबीस कट गया। अब यहाँ पे हम लोग क्या करें कि बस एक ही x का वैल्यू रखें और आंसर आ जाए। एक रखेंगे क्या आठ से कटेगा क्या नहीं, दो रखेंगे, तीन रखेंगे, चार रखेंगे, चार रखेंगे फिर भी नहीं कटेगा, पाँच छः। अब स्वयं ये संख्या आठ ही जब तक नहीं आएगी, आठ रख दीजिए। देखिए x की वैल्यू आठ होती तो यहाँ पे आठ उतरता और एक बार जाता और ये कट जाता, मतलब यहाँ पर ये जो x है वो क्या हो जाती है आपके आठ। ये हो गया आपका आंसर। तो x की वैल्यू यहाँ पर क्या हो जाएगी, x की वैल्यू यहाँ पर हो जाएगी आठ हो जाएगी। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। यदि x चार चार छः एक क्या है कि यदि x चार चार छः एक है जो ग्यारह से विभाज्य है, जो किससे ग्यारह है, ग्यारह से विभाज्य, जो किससे कटेगी, ग्यारह से कट जाएगी। तो आपको बताना है ये यदि ग्यारह से कट जा रही है भैया तो बता दीजिए ये x की वैल्यू क्या होगी। कोई दिक्कत नहीं है हमको, देखिए पहले संख्या को लेना है, दूसरे को छोड़कर तीसरे को लेना है, चौथे को छोड़कर पांचवें को लेना है। जिसको जिसको आपने आपने ब्रैकेट किया है उसको जोड़ लीजिए, x चार प्लस एक, चार एक पाँच, मतलब x प्लस पाँच हो गया। एक तरफ माइनस कर दीजिए छः चार दस, जो जो बचा हुआ है माइनस दस है ना। अब आपको इतना पता होगा ये या तो जीरो आएगा या तो ग्यारह का कोई गुणा आएगा। तो एक काम करिए, बिना देखे यहाँ पर आप x का वैल्यू पाँच कर दीजिए तो पाँच पाँच दस हो जाएगा, दस माइनस दस मतलब जीरो आ जाएगा, मतलब x की वैल्यू पाँच कर दीजिए, आपका आंसर सही हो जाएगा। यहाँ तक कोई दिक्कत हो तो बताइए। अब हम लोग आगे चलते हैं और प्रश्नों को देखते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं कि चौवन बत्तीस एक्स सात कह रहा है कि यदि ये नौ से विभाजित हो जा रही है तो यहाँ से आप x की वैल्यू बता दीजिए, x की वैल्यू क्या होगी। X का ऐसा कौन सा मान रखें जो कि नौ से ये पूरी की पूरी संख्या कट जाए। आपको करना कुछ नहीं है, आपने ऐसा सवाल पहले भी सॉल्व किया है। तो यहाँ पर करेंगे, देखिए पाँच चार नौ कट गया और उसके बाद क्या कट जाएगा, सात दो नौ कट गया, बचा क्या, थ्री प्लस एक्स बचा।
क्या बचा, थ्री प्लस एक्स बचा है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसके डिवाइड आप नौ करिए। अब ये कटेगा कब, जब यहाँ पे आप छः रख देंगे। जैसे ही छः रखेंगे छः तीन नौ हो जाएगा, नौ अपॉन नौ, और ये संख्या कट जाएगी। क्योंकि नौ के लिए ये भी रूल है ना कि सभी संख्याओं का योग जो होता है वो नौ से कट जा रही है, तो मतलब संख्या ये नौ से कट जाएगी। तो थ्री एक्स प्लस भी आया, ये संख्या यदि नौ से कट जा रही है तो पूरी की पूरी संख्या नौ से कट जाएगी। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। देखिए अब ये कुछ प्रश्न मैं ऐसा दे रहा हूँ जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, है ना। अभी तक तो हम लोग बस रूल पर देख, देख रहे थे कि रूल पे ऐसे ऐसे बेस्ट सीधे सीधे क्वेश्चन थे जो आपको समझने थे, है ना। अब कोई डाउट होगा तो बिल्कुल आप लोग पूछेंगे। अगला प्रश्न क्या कर रहा है, ध्यान से सुनिए, पहले सुन लीजिए उसके बाद मैं सॉल्व कराऊंगा, है ना। कॉपी पेन लेके बैठे होंगे तो आप उसको लिख लीजिए। कह रहा है कि दो क्रमागत विषम पूर्णांक वाले, दो क्रमागत लिख दे रहा हूं मैं, दो क्रमागत विषम पूर्णांक वाले, दो क्रमागत विषम पूर्णांक वाले वर्गों के बीच का अंतर, वर्गों के बीच का अंतर है ना, हमेशा किससे विभाजित होता है, ये आपका प्रश्न है। हमेशा किससे विभाजित होता है, ये क्वेश्चन देखिए दमदार क्वेश्चन है, लेकिन इसमें दम नहीं है। दमदार क्वेश्चन है लेकिन इसमें दम नहीं है। आप एक बात हमेशा जानिए कि जब भी क्या होंगे, विषम पूर्णांक होंगे। पूर्णांक क्या होता है, मैंने आपको पहले बताया है कि प्राकृतिक संख्या एक दो तीन चार पाँच छः सात होती है। पूर्ण संख्या क्या होती है, जीरो एक दो, ये जो प्राकृत हो गया, पूर्ण, पूर्ण संख्या हो गई, ये सभी पूर्णांक के अंतर्गत आती हैं। तो आप यदि पहली क्लास नहीं देखे हैं तो सभी जितने भी लोगों ने पहली क्लास नहीं देखी वो क्लास आप जाकर पूरा देख लेंगे, पहली क्लास है ना। वहाँ पर मैंने बताया था कि पूर्णांक क्या होता है। पूर्णांक यदि किसी लाइन पर जीरो से लेके धनात्मक संख्या या जीरो से लेकर ऋणात्मक संख्याओं को आप लिखें अनंत तक, तो वो आपके पूर्णांक होते हैं, है ना, जिसमें आपके प्राकृतिक संख्या, भाज्य संख्या, अभाज्य संख्या और आपके पूर्ण संख्या आ जाते हैं। चलिए उसकी चर्चा हम लोग बाद में करेंगे, पहले इस प्रश्न को देखें। यहाँ पर कोई भी पूर्णांक होता है जो विषम पूर्णांक हो। यहाँ पर एक देखिए टर्म दिया है विषम पूर्णांक। विषम पूर्णांक मतलब कोई विषम संख्या हो और उनके वर्गों के बीच का जो अंतर होता है ना, वही पूछ रहा है। अब आप कोई भी दो ऐसी संख्या ले लीजिए जो विषम हो, तो सबसे पहले हम लोग एक ही आता है तो एक ले लेते हैं और उसके बाद तीन आता है, इसका वर्ग कर लीजिए, इसका वर्ग तीन त्रिका नौ, एक का स्क्वायर करेंगे माइनस एक, देखिए कितना आ गया, आठ आ गया।
और कोई जो आपका मन करे वो संख्या ले लीजिए, लेकिन दोनों विषम होने चाहिए। तीन और पाँच ले लीजिए, पाँच का स्क्वायर माइनस तीन का स्क्वायर कर लीजिए, पच्चीस माइनस नौ, देखिए कितना आ गया, ये आ गया सोलह। अब देखिए यहाँ पर आया था आठ, यहाँ पर आया सोलह, ये किसका डिवीजन हो, हो गया, यहाँ पर आठ आया है, यहाँ पर सोलह, मतलब इसमें भी तो आठ गुणे दो है, ये भी तो आठ से कट जाएगा। इसका मतलब ये है कि यदि कोई भी दो क्रमागत होना चाहिए, है ना, तीन के बाद तो पाँच ही आता है, एक के बाद तीन ही आता है, तो क्रमागत भी होना चाहिए। ये नहीं कि आप पाँच और नौ का निकाल रहे हैं, पाँच और सात का निकालिए, है ना, निकालना है तो सात स्क्वायर माइनस पाँच स्क्वायर निकालेंगे तो भी आपका आठ का ही, मतलब कुल मिलाकर ये है। आप याद रख लीजिए, ऐसे समझ लीजिए कि दो, जब भी दो क्रमागत विषम पूर्णांक दिए होते हैं तो उनके जो वर्गों का अंतर होता है ना, वो हमेशा आठ से कट जाएगा, क्योंकि या तो आठ आएगा या तो आठ का गुणज ही आता है, वो हमेशा किससे कटेगा, आठ से कटेगा। ये प्रश्न याद रखिएगा, एग्जाम में पूछेगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है, कह रहा है सात सौ अड़तीस, सात सौ अड़तीस, उसके बाद है ए छः ए, ए छः ए, ये कह रहा है कि ग्यारह से कट जा रहा है, कह रहा है कि ये ग्यारह से कट जा रहा है, तो बता दीजिए कि अच्छा ए का वैल्यू पूछा है, यहाँ पर क्या पूछ रहा है ए, तो बता दीजिए कि ए का मान क्या होगा। बिल्कुल ईजी है, पहले ले लीजिए सात, फिर आठ, फिर इसको छोड़कर ए, तीन ब्रैकेट में हो गए, तीन बाहर हो गए, तो इसको जोड़ लीजिए सब, आठ छः चौदह, चौदह छः बीस एक इक्कीस, minus three plus A plus A, three plus two A हो जाएगा। अब इसके बराबर या तो जीरो या तो ग्यारह, ए की वैल्यू आप ऐसा पुट करिए कि इसके बराबर हो जाए, है ना, क्या पुट कर सकते हैं। अब ये चाप यदि आपका इस प्रश्न में ऑप्शन होता तो ऑप्शन हम लोग चार ऑप्शन होते, चारों ऑप्शन को पुट करके रख लेते हैं। जैसे ही आप नौ रखेंगे, क्या रखेंगे, नौ रखेंगे, जैसे ही आप इस स्थान पर नौ रखेंगे तो आपका ये भी इक्कीस बन जाएगा, नौ दूनी अठारह और उन्नीस बीस इक्कीस, तो ये दोनों मिलकर जीरो हो जाएंगे। मतलब यहाँ पर जो ए की वैल्यू होगी वो क्या हो जाएगी, नौ हो जाएगी। क्लियर है, यहाँ तक तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो अब इसके बाद हम लोग मिलेंगे अगले क्लास में, और अगले क्लास में मिलने से पहले आप इस क्लास को क्या करेंगे, पूरी अच्छी तरह से इसके जो नियम है आप याद कर लेंगे। और, और भी बहुत सारे भी प्रश्न बचे हुए हैं, उन प्रश्नों को हम लोग नेक्स्ट क्लास में सॉल्व करेंगे, है ना। तब तक आप पीडीएफ में, पीडीएफ में देखेंगे तो सॉरी डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से आप पीडीएफ ले लीजिए और उसमें जो प्रश्न दिया गया है ना उसको सॉल्व कर लीजिए। और उसमें जो अभी तीन चार प्रश्न बचे हुए हैं जहाँ तक मैं देख पा रहा हूँ, है ना, तीन चार प्रश्न है, उसको मैं अगले क्लास में सॉल्व करा दूंगा, ठीक है। और अगले क्लास में यदि सॉल्व करा दूंगा तो उसके बाद कुछ और भी थोड़े मज़ेदार प्रश्न है, उसको आपको देखना पड़ेगा। और उसके बाद हम लोग शेषफल प्रमेय पर चलेंगे और उसके बाद कुछ मिसलेनियस विविध टाइप के प्रश्न होंगे, उन पर हम लोग चलेंगे। तो वहाँ से हम लोग देखेंगे किस तरह से number System का थोड़ा सा मैंने पहले ही बताया था कि थोड़ा सा ये लंबा जाने वाला है, कम से कम पाँच छः क्लास सात क्लास जाने वाला है। तो पहले तो मैंने जब वोटिंग कराया था टेलीग्राम चैनल पे, तो वहाँ पर तो यही आया था कि सर पहले number System से ही स्टार्ट किया जाए। और मतलब बहत्तर परसेंट लोग ऐसे थे जिन्होंने कहा था कि number System स्टार्ट किया जाए। और उसके बाद उसमें से अट्ठारह परसेंट लोग जो थे उनका कहना था, अठारह नहीं तेरह परसेंट थे और अन्य भी थे कि और कोई प्रॉफिट लॉस बोला था तो कोई वर्क इन टाइम बोला था। तो और भी प्रश्न यहाँ पर आपको ये समझना है कि बहत्तर परसेंट लोगों ने ये कहा था कि आपको सर पहले number System पढ़ाना है, तो मैंने number System स्टार्ट किया है। और number System जो है आपका छः से सात क्लास हो सकता है, आठवीं क्लास हो सकता है, तो उसके लिए निश्चिंत रहेंगे, है ना। हाँ, एक बात और टाइमिंग के लिए मैं आपको बता दे रहा हूँ, पिछले क्लास में भी मैंने बताया था, इसमें भी आपको जानना है कि टाइमिंग जो मैथ का होने वाला है हो गया है, समझिए तीन से चार, शाम को तीन से चार आपको मैथ के क्लास मिलेगी अब, है ना। थोड़ा सा नेटवर्क इशू रहता है क्योंकि कंटिन्यू क्लास चलता रहता है आपका, देखेंगे तो सात से आठ चलेगा, फिर आठ से नौ चलेगा, नौ से दस चलता है, फिर दस से ग्यारह चलता है और फिर ग्यारह से बारह चलता है। ये सभी क्लासेस चलती रहती हैं और उसमें क्या होता है, नेटवर्क इशू आ जाता है थोड़ा बारह बजे के बाद, तो मैथ की क्लास अपलोड नहीं हो पाती है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, तीन से चार करेंगे। तो यहाँ पर जो सात से आठ होता है ये आपको सबसे पहले आपको पता ही होगा, रीजनिंग चलती है, आठ से नौ हिंदी चलता है, है ना। नौ से दस जो होता है वो आपका क्या चलता है, जियोग्राफी चल रहा है, रणवीर सर पढ़ा रहे हैं। और उसके बाद यहाँ पर उसके बाद आपको मिलेगा बायो और उसके बाद आपको मिलेगा फिजिक्स। तो जीएस के आपके तीन पोर्शन साथ में चल रहे हैं, जीएस के आप तीन पोर्शन देख रहे हैं कि साथ में चल रहे हैं, रीजनिंग भी और हिंदी भी, और उसके बाद मैथ का आपका तीन से चार चलेगा, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिए अपने दोस्तों के पास, रिश्तेदारों के पास, सभी के पास शेयर करिए। और यदि क्लास अच्छा लगा हो तो लाइक भी कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार होंगे तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, और यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, है ना। ठीक है, धन्यवाद।